ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। आप सबको पता होगा 12 जून को इस बार रविवार की प्रदोष पड़ रही है। बहुत ही ज़्यादा शुभ दिन होता है। पूज्य गुरु जी की कथा से ही सुन के आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर आपके जीवन में बहुत ज़्यादा ही कष्ट है, किसी भी चीज़ को लेके हो, चाहे धन को लेकर के हो, चाहे कर्ज को लेकर के हो, चाहे नौकरी हो, व्यापार हो, कैसा भी कष्ट है दूर होगा। वह छोटा सा उपाय करिएगा 7 कांटों को लेकर के। कैसे करना है बताऊँगा, लेकिन सबसे पहला काम आप लाइक करेंगे, आवाज़ पहली बार सुन रहे हैं चैनल सब्सक्राइब करना, ठीक। देखो स्क्रीन पर क्या दिख रहा है, ये है धतूरा। आपको कितने धतूरे की ज़रूरत है? मात्र एक धतूरे की आपको ज़रूरत है और ज़्यादा लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ें, दूसरे नंबर पर यहाँ पर आपको बेल का पेड़ दिख रहा है, कुछ फल दिख रहे हैं, पत्तियाँ दिख रही हैं, डंडी दिख रही है। आपको इसमें से कुछ भी और लेने की ज़रूरत नहीं, ना पत्ती लेनी है, ना फल लेना है, ना डंडी लेनी है। यहीं पर आपको कुछ कांटे दिख रहे हैं, आपको चाहिए 7 कांटे बेल के। बेल के फल, मतलब बेल का जो पेड़ होता है उसमें कांटे भी तो आते हैं, तो वही 7 कांटे आपको चाहिए। यहाँ से देखो ये वाले कांटे आपको दिख रहे होंगे, 1 हो गया, 2 हो गया, 3 हो गया, इसी तरीके से 7 कांटे तोड़िएगा। एक छोटा सा जानकारी आपको यहाँ पर ये दे दूँ कि जब भी कांटे तोड़ने के लिए जाएँ तो कभी भी किसी छोटे बच्चे को कांटे तोड़ने के लिए ना भेजें, क्योंकि जो बेल का कांटा होता है बहुत ही ज़्यादा कड़ा होता है, तो छोटा बच्चा एक तो तोड़ नहीं पाएगा, कोशिश करेगा तो अगर उसके हाथ में लग गया तो वो घाव बहुत दिन तक भी रह सकता है, ठीक है। तो आप किसी बड़े इंसान को, अपने जो भी आपके घर में बड़े हों उनको भेजिएगा, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आप सतर्कता बरत-, बरतिएगा। आगे बढ़ें, उसके बाद क्या करिएगा, प्रदोष के दिन, रविवार का प्रदोष पड़ रहा है, बहुत शुभ दिन है। प्रदोष काल में भोलेनाथ के शिवलिंग पे जाइएगा। देखो पूजन अर्चना जैसे करनी है करिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक विशेष उपाय उसी के साथ ये करिएगा कि आपको कुछ भी चढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, ना बेलपत्र चढ़ाने की ज़रूरत है, ना शमी पत्र। सिर्फ कष्ट दूर करने के लिए आपको यहाँ शिवलिंग के ऊपर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते हुए एक धतूरा चढ़ाना है और साथ ही साथ जो 7 कांटे मैंने आपको दिखाए हैं बेल के, उस 7 कांटे अपनी कामना कहते हुए भोलेनाथ के शिवलिंग पे समर्पित कर दीजिएगा। यही ऊपर आपको समर्पित करना है और कहीं समर्पित नहीं करना है। बस यही काम आपको करना है प्रदोष के दिन, प्रदोष काल में। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया, कांटा जब भी तोड़ने के लिए जाएं तो आप किसी बड़े के साथ जाएं, अपने किसी बच्चे को, छोटे बच्चे को ना भेजें, क्योंकि थोड़ा सा ये कष्ट दे सकता है आपको, ठीक है। क्योंकि अगर हाथ में लग गया तो उसका घाव काफ़ी दिनों तक रहेगा, ठीक। तो कोशिश की अच्छा समझाने की, तो लाइक कर दीजिएगा। आवाज़ अब मेरी पहली बार सुन रहे हैं, चैनल सब्सक्राइब करना। मुझसे फ़ोन पे बातें करने के लिए मुझे आके इंस्टाग्राम पे फॉलो करो, the natural planet 108। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।